स्टार शूटर Manu Bhaker इतिहास रच के वतन वापस लौट चुकी हैं और आपको बता दें यही इतिहास रचने वाली महिला शूटर इस वक्त TV9 भारतवर्ष के साथ मौजूद हैं। मनु, स्वागत है आपका TV9 भारतवर्ष पर, स्वागत है आपका भारत में इस ऐतिहासिक जीत के बाद।
Thank you ma'am.
आपकी अचीवमेंट के बारे में सब बात कर रहे हैं आपसे, मैं जानती हूं अभी तक तमाम इंटरव्यूज में पहला सवाल आपकी अचीवमेंट को लेकर ही किया जा रहा होगा, लेकिन मेरा सबसे पहला सवाल है, जब छोड़कर भारत जा रही थी खेलने के लिए, क्या सोचा था कि जब वापस आएंगी तो इस तरीके से जोरदार स्वागत होगा और आप भारत की सेंसेशन बन जाएंगे?
दरअसल टोक्यो के बाद से ही बिल्कुल दिमाग में था कि पेरिस में कुछ बढ़िया करना है और अ, मेरी पूरी टीम ने इस तरीके से ही मेहनत करी है, हमने सबने ऐसे ही प्रैक्टिस की करी है कि यहाँ बढ़िया प्रदर्शन दिखाना है, यहाँ बढ़िया करना है और वो काफ़ी अच्छा भी रहा और दो मेडल और एक फोर्थ फिनिश रहा। हालांकि थोड़ा और अच्छा भी हो सकता था, पर काफ़ी ऊंच नीच के बाद जो ये दो मेडल्स आए हैं, I think मुझे इसकी वैल्यू पता है, क्योंकि पिछले ओलंपिक में जिस तरीके का प्रदर्शन रहा था उसके बाद यहाँ तक पहुँचने में काफ़ी ऊपर नीचे का रास्ता रहा, पर <laughs> पहुँच गए।
सोचा था कि भारत आएंगी तो हम यहाँ पर बात करेंगे उस भारत की नई सेंसेशन से, जिसको लेकर आप देखिए कि जगह-जगह आपकी फ़ोटोज़ और आपके आसपास लोग यहाँ पर सेल्फी लेने के लिए नज़र आते हैं। मैं एक सवाल उस टेम्परामेंट को लेकर भी करना चाहूँगी, क्योंकि आपने कहा पिछली बार के सफ़र का जिक्र किया, चार साल बहुत बड़ा वक्त होता है, उस चार साल तक अपने आप को मोटिवेट रखना। सवाल मैंने इसलिए टेम्परामेंट वर्ड का यूज़ किया कि आप खुद को कैसे उस लिहाज से, आपका गेम ऐसा है जिसमें फोकस चाहिए, कंसंट्रेशन चाहिए, how do you manage that?
Tokyo से यहाँ तक तीन साल का सफ़र रहा, कोविड की वजह से वो जैसे पोस्टपोन हो गया था।
Hmm hmm
तो हालांकि 2020 में फॉर्म बहुत अच्छी चल रही थी, पर वो 2021 में मेंटेन नहीं हुई और ऐसे ही इस इस बार वैसे प्लान किया कि इस टाइम पे पीक करना है, तो उस तरीके से ट्रेनिंग हुई और मेंटेन की बात जब आप करो तो मतलब लगता है काफ़ी मुश्किल लगता है काफ़ी बार कोप अप करना, जब थोड़ा बुरा फेज़ चल रहा हो, जब ऐसे लग रहा हो कि अब नहीं हो रहा, बस करो, तो उस समय में थोड़ा सा मुश्किल लगता है।
hmm hmm
और फैमिली का सपोर्ट उस टाइम पे काफ़ी मैटर करता है, फ्रेंड्स का सपोर्ट मैटर करता है और कोच का विश्वास बहुत मैटर करता है।
exactly.
तो I think उन सब की वजह से मैं सर्वाइव कर पाई और यहाँ तक पहुँच पाई।
मैच से पहले क्या था दिमाग में, क्या चल रहा था?
मैच से पहले ये था कि बहुत ट्रेनिंग की है और बढ़िया करना है और तुम्हें पता है तुम कैसे मतलब मैनेज कर पाओगे मैच, वैसे करना है बिल्कुल, और गिव अप नहीं करना।
इतिहास रचते वाले मोमेंट पर?
वो तो रचने के बाद पता लगता है कि इतिहास हो गया है। <laughs>
लेकिन उस मोमेंट के बाद आपकी पीएम से भी बात हुई थी?
जी।
सो, ये सब मैं इसीलिए कह रही हूँ क्योंकि क्या आप एक्सपेक्ट कर रही थी, क्या ये सोच के गई थी कि इस बार अचीव करेंगे तो वाकई वो मेहनत का फल तो ज़रूर मिलेगा, लेकिन लेकिन आज जिस हम Manu Bhaker से बात करते हैं तो पीएम से लेकर आम छोटा बच्चा भी, उनके लिए भी आप एक तरीके से इंस्पिरेशन बन चुके हैं।
जी, आई थिंक काफ़ी मेहनत लगी है यहाँ तक पहुँचने में, ना कि सिर्फ मेरी बट पूरी टीम की। और और पूरी टीम में जैसे माता पिता, कोच, भाई ये सब तो आते ही हैं, बल्कि जो स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री है, जो स्पॉन्सर्स हैं, उन सब की भी जर्नी आती है और काफ़ी प्रोत्साहन मिलता है।
पीएम से क्या बात हुई थी आपकी?
जब उन सर का जब फ़ोन आया था तो मैच के बाद तो काफ़ी अच्छा लगा था कि वो, उनका इतना बिजी शेड्यूल होता है और उसमें भी उन्होंने समय निकाल कर हमसे बात की और काफ़ी प्रोत्साहन मिलता है ऐसे कि ना आगे और बढ़िया करना है और भी मेहनत करेंगे, आगे और अच्छा करेंगे।
उनसे मुलाकात के लिए बात हुई थी?
तो उनसे मुलाकात होगी अभी परसों, तो उससे लुकिंग फॉरवर्ड टू दैट, मिल के मतलब वेट कर रहे हैं जब मिलेंगे तो।
क्या सोच रही हैं इस सफ़र के बाद आप उनके साथ क्या इंटरैक्ट करना चाहती हैं, क्या कहेंगी?
एक चीज़ है जैसे मतलब हर कंपटीशन में जैसे मेडल के बाद ना लोग उनके लिए कुछ गिफ्ट लेके जाते हैं उनके लिए, जैसे हॉकी है तो हॉकी प्लेयर्स हॉकी लेके जाते हैं, बॉक्सिंग वाले बॉक्सिंग ग्लव्स लेके जाते हैं, हम पिस्टल तो नहीं लेके जा सकते हैं।
तो फिर?
<laughs> तो बस मिल लेंगे, उनका आशीर्वाद लेंगे और यही।
अच्छा, संसद भी आप गई, राहुल गांधी से भी मुलाकात हुई, सोनिया मैम से भी आपकी मुलाकात हुई, राजनाथ सर से भी मुलाकात हुई, तो ये सारे एक्सपीरियंस में आ, क्या लगा इस अचीवमेंट के बाद आज ये सब अगर मुमकिन हो पा रहा है तो इस पल को कैसे सहेजती हैं, क्या टेक अवे होता है?
जी। पहले तो आ, पहले तो सिर्फ मेडल तक का ही सोचा था कि मेडल, बस मेडल आ, आ जाए और उसी के लिए ही प्रैक्टिस थी, आगे का तो नहीं सोचा था कि कैसे होगा कैसे नहीं होगा।
हाँ। हम्म।
तो आई थिंक वही है कि मेडल तक का सफ़र तो मुझे पता था कैसा रहेगा और मेडल के बाद का अभी मैं वाकिफ़ हो रही हूँ, उस उस रास्ते में हूँ जहाँ मैं वाकिफ़ हो रही हूँ। पर यही लगता है जो भी मुझे ऐसे प्यार से अपनी बच्ची समझ के बुलाता है तो अच्छा लगता है और जाते हैं, मिलते हैं। जी।
राहुल गांधी से क्या कॉन्वर्सेशन थी आपकी?
अ, उनसे भी ऐसे था, मतलब वन ऐसे ही था, मतलब मिलने गए थे जैसे पूरे परिवार के साथ और कोच सर भी थे साथ में, तो वो भी उस पहले उन्होंने शूटिंग की है काफ़ी टाइम और उनकी पिस्टल से ही मेरे कोच ने शूटिंग शुरू की थी।
हम्म। ओह वाह,
तो मतलब उनको भी जैसे सर जानते हैं और मैं भी उनसे पहली बार मिली थी इस बार तो, तो वो भी काफ़ी इंटरेस्टेड है स्पोर्ट्स में, काफ़ी काफ़ी हमेशा अपना उनका रुझान रहा है स्पोर्ट्स की तरफ।
एग्जैक्टली।
तो बस उसी के बारे में ही थोड़ा बहुत हुआ था कि उन वो एक्सपीरियंस पूछ रहे थे और पार्लियामेंट का मुझसे एक्सपीरियंस पूछ रहे थे, मेरा कैसा था पार्लियामेंट में।
तो जी।
तो मैं जिस टेम्परामेंट की बात कर रही हूँ, क्योंकि जब आप सुर्खियाँ बनी यहाँ पर, आ, मैंने तो दोबारा दोहरा रही हूँ, आप मतलब ना सिर्फ सेंसेशन बनी बल्कि भारत का नया क्रश भी बन गई थी, टू बी वेरी ऑनेस्ट। अब आपके बाद अगर सुर्खियाँ बनी तो वो थे टर्किश शूटर। उनकी, उनकी लुक, उनकी अपीयरेंस, उनकी कामनेस सब के लिए एक टॉकिंग पॉइंट बन चुकी थी।
हम्म, हम्म, हम्म।
व्हाट इज दैट, समझा पाएंगी आप हमें? क्योंकि आप खुद एक एथलीट हैं और आप तो यंगस्टर हैं।
जी।
एक यंगस्टर की जुबानी में समझना चाहती हूँ कि इस टेम्परामेंट को हम कैसे समझें, इस एटीट्यूड, इस अप्रोच को हम कैसे समझें?
आई थिंक हर खिलाड़ी का अपना अपना स्टाइल होता है कुछ करने का, कुछ बहुत ही uh, जैसे ब्रेड्स हैं, कुछ नेल्स वगैरह हैं, कुछ जैसे लड़के लड़कों का भी कुछ ऐसे मास्क कैप्स का स्टाइल है, कपड़ों का स्टाइल, तो हर एक का अपना अपना स्टाइल होता है।
राइट,
और आई थिंक वो सिर्फ शूटिंग में ही नहीं बल्कि आप किसी भी ट्रैक एंड फील्ड के उसमें दे एथलीट्स में देख लीजिए, किसी भी एथलीट में देख लीजिए, तो आई थिंक हर एक का अपना अपना स्टाइल होता है।
एग्जैक्टली,
और उनका जहाँ तक मैं बात करूँ वो काफ़ी एक्सपीरियंस्ड हैं, काफ़ी सीनियर प्लेयर हैं, फिफ्टी टू ईयर्स ओल्ड, बावन साल की उनकी उम्र है। और वहीं पे कोरियन शूटर के साथ भी उनका काफ़ी कंपैरिजन हुआ था। तो आई थिंक एक स्टाइल जैसे बन जाता है ना और उसकी आदत लग जाती है।
हाँ, हम्म,
तो ये सा, सारे शूटिंग इक्विपमेंट्स तो अभी कुछ सालों पहले ही देखने को मिले थे और हमने उन्हीं से शुरुआत की थी।
हाँ।